किडजी का पैनल खोलो, किसी भी स्कूल का पैनल खोल सकते हैं जिसकी आपके पास परमिशन हो। हमने यूज़र आईडी डाल दिया कि भाई आपकी जो भी यूज़र आईडी आप अपनी डालिए, पासवर्ड डालिए। जैसे ही आप यूज़र आईडी पासवर्ड डालोगे ये आपका खुल जाएगा। आपने खोल लिया। अब हम यहाँ पे जा रहे हैं डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड तो ऑलरेडी खुला है, कितने एडमिशन है क्या है, ये सारी चीज़ें आपको दिखाता रहता है। इसके बाद आप जाओगे विजिटर पे, जो आपका मेन काम है मैनेज विजिटर। मैनेज विजिटर में ऐड न्यू विजिटर करके आप यहाँ जा कर के कोई भी नया विजिटर ऐड कर सकते हैं। बाईस तेईस में नेम, मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें डालोगे। इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, कॉन्टैक्ट टू। एडमिशन इंक्वायरी डालोगे तो बच्चे का डाटा फीड कर पाओगे। अगर स्टाफ या स्टूडेंट से मिलने कोई आया तो उसका गेट पास बना पाओगे। तो ये आपको जानना ज़रूरी है। यहाँ एडमिशन इंक्वायरी लोगे, फ़ोटो पे जा कर के आप फ़ोटो लाइब्रेरी से, चूज़ फ़ोटो से, मतलब आपके मोबाइल पे पड़ी है वहाँ से, या टेक फ़ोटो, डायरेक्ट बच्चे की फ़ोटो खींच सकते हो और इससे आपका बच्चे की फ़ोटो ले सकते हो, उसका आईडी प्रूफ ले सकते हो, या जो आदमी आपको मिलने आया है गेट पे उसकी डायरेक्ट फ़ोटो खींच करके उसका गेट पास बना करके सेव करोगे तो ये सेव हो जाएगा। ये सेव करने के लिए सारे डाटा होना ज़रूरी है। इसके बाद दूसरी चीज़ होती है, अगर हमने कोई चीज़ सेव कर ली उसे हम देखना चाहते हैं, वो विजिटर रिपोर्ट होती है। जैसे हम चाह रहे हैं बाईस तेईस में है, आज की डेट में अगर हमने कोई डाटा सेव किया है, कोई इंक्वायरी सेव की है तो उसे हम देखना चाहते हैं, तो देखिए तुरंत दिखाने लगा कि टेस्ट के नाम से एक डाटा सेव हुआ। इसको प्रिंट रिपोर्ट पे जाएंगे तो डायरेक्ट आप प्रिंट पे जा कर के व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये फीचर मेरे मोबाइल में है, आपके मोबाइल में हो सकता है ना हो, क्योंकि ये एंड्रॉयड नहीं है, आईफोन है। तो फिर आप दूसरा भी तरीका हो सकता है कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या आप चाहो तो यहाँ पे इसका डाउनलोड एक्सेल पे जा सकते हो और जैसे इसको व्यू करोगे ये आ जाएगा। इसको आप शेयर कर सकते हो या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके भेज सकते हो। इस तरीके से आप कैसे भी करके इस रिकॉर्ड को यूज़ कर सकते हो। अब दूसरी चीज़ आएगी कि आप चाहते हो कि भाई ठीक है हमने ये देख लिया, अब हम ये नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं कि गौहानी में कितने बच्चे हैं जो अब तक इस साल आए। तो फिर आप कोई डेट ना सेलेक्ट करिए, पूरे सेशन का आ जाएगा बाईस से। इसका विलेज में गौहानी भी पूरा मत लिखिए, जी ए यू लिख दिया। अब जी ए यू से मिलते जुलते जितने गांव हो सब आ जाएंगे। छः बच्चे देखिए यहाँ पे दिख गए जो विजिटर में है। इसमें से आप देखिएगा कुछ पास बिल है, कुछ मोस्ट पास बिल है, अलग अलग हैं, ठीक है ना। कोई ज़रूरी नहीं कि सब पास बिल है या मोस्ट पास बिल है। अब इसमें देखिए नाम भी अलग अलग है। अब आप दोबारा सर्च करना चाहते हो कि कक्षा एक के कितने बच्चे, जैसे मुझे यहाँ कक्षा एक के तीन बच्चे दिख रहे हैं। अब हमने फिर से किया, सर्च किया, विजिटर रिपोर्ट पे गए, अब हम थोड़ा और इसे कस्टमाइज़ कर रहे हैं कि हमें गौहानी के तो बच्चे चाहिए लेकिन हर क्लास के नहीं चाहिए, हमें केवल कक्षा एक के चाहिए, तो हमने क्लास नेम में वन सेलेक्ट कर लिया। इस तरीके से आप फ़िल्टर लगा लगा करके जैसे चाहे उतनी रिपोर्ट ले सकते हैं। जैसे हमने किया, देखिए अब तीन दिखने लगा, अभी गौहानी के छः बच्चे थे, अब तीन हो गए। इस तरीके से आप इस विजिटर रिपोर्ट को यूज़ कर सकते हैं। आप फिर ऐप मैनेजर पे चाहिए, class work, home work, phone, gallery, video, smart class, notice, सारी चीज़ दे सकते हैं आप। जैसे नोटिस देना चाहते हो किसी बच्चे को, ऐड न्यू आइटम किया, आप किसको दे रहे हो, बच्चे को दे रहे हो, क्या नोटिस दे रहे हो, हाय टुडे is Sunday आपने दिया। मान लीजिए अगर आपने कुछ भी नोटिस दिया, जो भी आपने नोटिस दिया सेव किया यहाँ पे नोटिस, अब ये नोटिस रिकॉर्ड एट सक्सेसफुली और ये नोटिस बच्चे को पहुँच जाएगी। इस तरीके से आप मतलब ये सारी फैसिलिटीज़ है। देखिए यहाँ नोटिस दिख रही है, पब्लिश करोगे यस कर दोगे तो दिखेगी, नहीं पब्लिश करोगे तो नो रहेगी। जैसे यस कर दोगे बच्चों को दिखने लगेगी। ये मतलब सारे फीचर्स हैं जो हमारे ऐप में हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हो। लाइव वीडियो पे जा सकते हो, जो भी हमारे वीडियो सेव होंगे या आप सेव करना चाहते हो वो दिखा देगा। आप चाह रहे हो कि हमारी फ़ोटो गैलरी क्या है, जो किड्जी की फ़ोटोज़ यहाँ पे सेव होंगी वो दिखा सकती है, जितनी भी आप सेव करोगे। मतलब इस तरीके से आप इसे ऐप मैनेजर की यूज़ कर सकते हैं। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट स्टूडेंट ब्लैंक फॉर्म में ये एडमिशन फॉर्म होता है, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के गार्जियन को भेज सकते हो कि भाई ये पेपर्स आप तैयार रखिए, हम आपके यहाँ एडमिशन लेने आएंगे तो इसकी ज़रूरत पड़ेगी। दूसरी चीज़ होती है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, आप डायरेक्ट फ़ोन पे या जा करके ऐसे रजिस्ट्रेशन करिए, बच्चे का क्लास, नाम, ये सारी इन्फॉर्मेशन भरते जाइए। देखिए छप्पन चौंतीस तक एडमिशन थे, अपने आप ये नया एनरोलमेंट नंबर छप्पन पैंतीस जनरेट हो गया। अब इसके बाद आएगा मेल है फीमेल है, ये सारी करिए। फिर इसके बाद बच्चे की आप फ़ोटो वगैरह भी डायरेक्ट ले सकते हैं, जैसे फ़ोटो में है आप चूज़ फाइल करिए तो आप फाइल से ले सकते हो, और टेक फ़ोटो पे करोगे डायरेक्ट फ़ोटो की फ़ोटो खींचोगे, फिर आएगा यूज़ फ़ोटो या रीटेक, अगर सही फ़ोटो खींच गई है तो यूज़ फ़ोटो करिए, नहीं रीटेक करिए। देखिए यहाँ फ़ोटो ऐड हो गए। इस तरीके करके उसका टीसी ले सकते हो, बर्थ सर्टिफिकेट लगते हो, सेव करोगे, मतलब उसी समय बच्चे की फ़ोटो I card के लिए जनरेट हो जाएगी। जैसे ही बच्चे की फ़ोटो जनरेट हो जाएगी सेम टाइम पे I card भी जनरेट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद बच्चे को आप I card का तुरंत प्रिंट दे सकते हो। इसलिए हमें देखना है कि जब हम एडमिशन करें तो सारी चीज़ें उसी समय कंप्लीट कर लें। फिर एक स्टूडेंट रिपोर्ट होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, मैंने आपको समझा ही दिया है कि स्टूडेंट रिपोर्ट पे आप जो चीज़ ढूंढना चाहो ढूंढ सकते हो कि कैटेगरी क्या है, क्लास क्या है, किस तारीख से किस तारीख तक एडमिशन हुए, नए हुए, पुराने, इसमें सारे फिल्टर लगे हैं। इनको आप थोड़ा इत्मीनान से करिएगा, आपको सब पता चल जाएगा। फिर प्रिंट स्टूडेंट, आप जो बच्चा है उसको आप चाहें तो उस क्लास के सारे बच्चों की फ़ोटो निकाल सकते हो, उसका पूरा रिकॉर्ड देख सकते हो यहाँ से, और उस बच्चे का पर्टिकुलर स्क्रीनशॉट मंगा के गार्जियन को दे सकते हो। तो इसमें आपको कुछ नहीं, सेशन सेलेक्ट करना है, क्लास सेलेक्ट करना है, सेक्शन सेलेक्ट करना है। नहीं सेलेक्ट करोगे तो पूरा स्कूल आ जाएगा, इस तरीके से आएगा। अब जिस बच्चे को आपके देना है उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, गार्जियन को दे दीजिए कि भाई देखिए आपका एडमिशन हो गया है। इसके बाद हमारा ये स्टूडेंट का काम ख़त्म। अटेंडेंस इंपॉर्टेंट है, अटेंडेंस डिटेल रिपोर्ट बहुत ज़रूरी होती है। इसमें यह होता है कि हम सेशन सेलेक्ट करते हैं, क्लास सेलेक्ट करते हैं, सेक्शन सेलेक्ट करते हैं, फिर चूज़ आता है, रोल नंबर या बच्चे का नाम सेलेक्ट करते हैं उस क्लास का। अब फिर हम चाहते हैं उसकी अटेंडेंस कब से कब तक चाहिए। अगर आप कोई डेट नहीं लेंगे तो पूरे साल का आएगा। अगर हम चाह रहे हैं कि हम इसकी एक दिसंबर से लेके आज तक का देखें तो एक दिसंबर से आज तक की किस दिन है नहीं है ये सारी बात दिखा देगा। जैसे ये बच्चा अभय शुक्ला है, ज्ञान प्रकाश जी का है, एक तारीख को आया है, दो को एब्सेंट था, तीन को एब्सेंट है, चार को संडे हो गया, मतलब मस्ती से आ रहा है जा रहा है। तो जो भी रिकॉर्ड है इसमें सारा सेव हो जाएगा। आप पूरे साल का रिकॉर्ड दे सकते हैं। अब हम इसी को कहेंगे नहीं हमें इसकी स्टूडेंट अटेंडेंस रिपोर्ट चाहिए, तो रिपोर्ट जनरेट कर लीजिए। रिपोर्ट में स्टूडेंट वाइज हो सकता है, पूरे क्लास की रिपोर्ट हो सकती है। हमने किसी एक बच्चे को सिलेक्ट करने की बात सोची, हमने कक्षा एक का ए सेक्शन का बच्चा ये अभय शुक्ला, इन्हीं को सेलेक्ट कर लिया। और अब हम रिपोर्ट चाहते हैं कि ये दिसंबर में एक दिसंबर से आज तक कितने दिन आए। आपको पता है कि ये सिर्फ एक दिन आए हैं, बाकी एब्सेंट थे। अब हम देखते हैं हमारी रिपोर्ट क्या कहती है। हमारी रिपोर्ट कहती है कि तीन दिन स्कूल खुला है, जिसमें से एक दिन आए हैं, दो दिन एब्सेंट है। चार तारीख है आज, चौथे दिन संडे था। तो इसमें ऊपर देखिए रिपोर्ट दिखा रहा है हॉलीडे। हॉलीडे कितने दिन है? वन डे है, ठीक है ना। तो टोटल हॉलीडे वन है, एक से चार तक में तीन दिन स्कूल खुला, जिसमें एक दिन प्रेजेंट है, दो दिन एब्सेंट है। और इनकी प्रेजेंटी इस तरीके से हो गई तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट। तो ये मतलब आप एक तरीके से पूरे साल की, पूरे मंथ की, जितने समय की रिपोर्ट चाहे रिपोर्ट अटेंडेंस की देख सकते हैं। इसके बाद होती है स्टूडेंट अटेंडेंस शीट। कक्षा एक के बच्चों की हम अटेंडेंस शीट देखना चाहते हैं। इसका कोई बहुत यूज़ नहीं होता है, ये सिर्फ ये देखने के लिए कि उस क्लास में कितने बच्चे हैं, क्योंकि इसका यूज़ तो क्लास टीचर करते हैं, आप तो करते नहीं हो। मान लीजिए हम दिसंबर की अटेंडेंस शीट देखना चाहते हैं तो क्लास फर्स्ट में कितने बच्चे, ये सारे आपको दिखा देंगे कि क्लास फर्स्ट में इतने बच्चे, इनका रोल नंबर ये है, नाम ये है, और इनकी किस किस दिन प्रेजेंट थी। इसको मैनुअल मेंटेन करती हैं क्लास टीचर्स, तो उसका कोई बहुत यूज़ नहीं है आपके लिए।
एसएमएस बहुत ज़रूरी है, एसएमएस पे ध्यान दीजिएगा। हमारी जो सबसे ज़रूरी चीज़ है दो हज़ार बाईस तेईस मान लीजिए हमने सेलेक्ट किया, क्लास सेलेक्ट किया, पीजी सेलेक्ट किया। आप किसी भी बच्चे का किसी भी सेक्शन का जहाँ का बच्चा हो वो सेलेक्ट कर लीजिए। हम चाह रहे हैं इसका हमें फ़ीस की डिटेल नवंबर, दिसंबर, जनवरी, दिसंबर तक चाहिए, ठीक है। दिसंबर तक महीना सेलेक्ट कर लिया। फिर हमने लैंग्वेज इंग्लिश कर लिया। अब हम मैसेज लेना चाहते हैं तो पहले एसएमएस टेम्पलेट किस बात के लिए, अटेंडेंस के लिए देना चाहते हो, किस चीज़ के लिए देना, हमने कहा रिमेनिंग फ़ी के लिए हम एसएमएस जनरेट करना चाहते हैं। तो हमने रिमेनिंग फ़ी का टेम्पलेट सेलेक्ट किया। अब रिमेनिंग फ़ी से रिलेटेड इसका एसएमएस जनरेट हो जाएगा। हमने सबमिट कर दिया। अब पूरे बच्चों का जनरेट हो गया इस क्लास के। अब हम कह रहे हैं नहीं हमें सबका नहीं लेना, यहाँ से हटाया तो सबका जनरेशन ख़त्म हो जाएगा, अब कोई सेलेक्ट नहीं। अब हम एक बच्चा केवल कनिष्का सिंह को सेलेक्ट कर ले रहे हैं एग्जाम्पल के लिए, या हम कोई भी बच्चा सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने मान लीजिए इस कनिष्का नहीं, अब आप चाहते हो नहीं हम पुनीत सिंह पटेल को करेंगे तो आप पुनीत सिंह पटेल कर लीजिए। अब इनको हमने जैसे ही सेलेक्ट किया, नीचे जाके सबमिट करेंगे तो अब इनकी फ़ीस का जो लिंक है ना वो जनरेट हो जाएगा। ये कहाँ जाएगा, सो एसएमएस पे। अभी हम आपको परमिशन दे देंगे सो एसएमएस, वहाँ जाके आप देख पाओगे कि ये इनका लिंक जनरेट होगा, उसे कॉपी करके पेरेंट को भेज सकते हो। फ़ी पे आइए, फ़ी लेटर, आप फ़ी लेटर पे जाओगे, हम किसी भी एक बच्चे का कितना बकाया देख सकते हैं। जैसे हमने ले लिया, मान लीजिए कक्षा एक ले लिया एग्जाम्पल के लिए, कोई भी ले सकते हो आप। पहला सेक्शन ए ले लिया, बच्चे का नाम हमने ले लिया अंशिका, चलो ले लिया, कोई भी ले सकते हैं। हम्म? अगर हमने अंशिका ले लिया तो अब इनकी फ़ीस हम देखना चाह रहे हैं कहाँ तक की, नवंबर दिसंबर तक। दिसंबर तक अगर इनका कोई फ़ीस बकाया है या जो भी है उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। देखिए इनका बैलेंस है ज़ीरो, तो ये दिख गया आपको कि इनका पेमेंट है। अब इस तरीके से आप किसी भी बच्चे की फ़ीस का एक लेटर जनरेट, अगर फ़ीस बकाया होगा तो आ जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और शेयर कर दीजिए पेरेंट को, स्क्रीन ले लीजिए, अलाउ कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इससे आप उसके फ़ीस का लेटर भी तुरंत वहीं पे जनरेट करके व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके लिए कोई आपको बहुत अलग से मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। एक फ़ीस रिपोर्ट है, ये इंपॉर्टेंट होती है। गार्जियन के पास आप जाते हो, बोलता नहीं हमने कितना पैसा दे डाला। अरे भाई जितना दे दिया देखो ना। जैसे एक एग्जाम्पल देखिए, हम जानना चाह रहे हैं कि कित कब से कब तक में कितना दिया। हम कह रहे हैं पूरे साल में आपने कितना दिया हमें बता दो किसका दिया। हम क्लास सेक्शन आगे जनरेट कर लेते हैं। हमने क्लास फर्स्ट ले लिया एग्जाम्पल के लिए, सेक्शन ए ले लिया। अब किसी भी एक बच्चे की हम फीस देखना चाह रहे हैं, जैसे अपने अभी हम देखना चाह रहे हैं मान लो आदित्य यादव की, कोई भी ले लीजिए, वो ज़रूरी नहीं कौन सा बच्चा। अब इसकी फ़ीस कितनी जनरेट हुई, अब तक कितनी जनरेट हुई, इस महीने कितनी। देखिए आदित्य ने ये पाँच बार फीसेस जमा की है। कब कब जमा की है? अप्रैल, मई, जून, तीन महीने की फ़ीस इन्होंने जमा की थी इकतालीस सौ रुपये, पेड किया बारह सौ, उनतीस सौ बैलेंस रह गया। फिर दोबारा इन्होंने रिमेनिंग को भी उनतीस सौ रुपये जमा कर दिया। देखिए पूरी डेट सहित आ रहा है कि कब कब जमा किया, उसमें से पाँच सौ जम बकाया रह गया, उनतीस सौ में से चौबीस सौ जमा कर दिया, फिर दो सौ जमा करिए, ऐसे धीरे धीरे करके ये जमा करते जा रहे हैं। तो इनका ये आज की डेट तक इन्होंने जो टोटल पेड फ़ी है ना, ये चौथा नंबर है, बहत्तर सौ रुपये पे कर दिया धीरे धीरे करके। तो ये होता है तरीका कि आपने कितनी फ़ीस जमा की है, कितना बन रहा था, कितना जमा किया, वो सारी चीज़ दिखा देंगे। इनका बकाया कितना है आज की डेट में इक्यावन सौ रुपये। अब आप यही देखना चाहते हो कि भाई ये तो इनकी पेड फीस हो गई, बच्चा है आदित्य यादव, क्लास है वन है। अब हम कह रहे हैं नहीं, हमें ये नहीं देखना, हमें देखना है इनका बकाया कितना है। चलो हम बकाया देख लेते हैं। बाईस तेईस में गए, कक्षा एक का बच्चा था, क्लास क्या था, सेक्शन ए था, नाम क्या था, आदित्य, आदित्य यादव, ठीक है। तो आदित्य का आप बकाया देख सकते हो। मंथ हमने कहा बकाया कब तक, कब तक का देखना है, हमने कहा भाई दिसंबर महीना चल रहा है, हमें दिसंबर तक का बकाया बताओ, आगे का नहीं। तो दिसंबर तक का इन्होंने बकाया दे दिया, मैं सर्च कर दिया। <clears throat> जैसे सर्च करेंगे आदित्य का अनपेड इक्यावन सौ रुपये आपने देखा था वहाँ, तो ये इक्यावन सौ रुपये दिखा रहा है कि जुलाई वाले में एक हज़ार बचा रह गया था, अक्टूबर वाले में इकतालीस सौ, कुल इक्यावन सौ रुपये आज की डेट में इनका बकाया है। तो ये एक तरीका आता है जो दिखा देता है कि बकाया कितना है। अब ये आप गार्जियन को डायरेक्ट दे सकते हो, इससे गार्जियन को प्रिंट रिपोर्ट के थ्रू कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, जैसे मन करे वैसे आप दे सकते हो, डायरेक्ट स्क्रीनशॉट कर सकते हो, डायरेक्ट इसी को शेयर कर सकते हो, सब कुछ आपके पास ऑप्शन है, आप डायरेक्ट कर सकते हो। अब इसके बाद पेड एंड पेड ट्रांसपोर्ट। अब हम जानना चाह रहे हैं कि कोई बच्चा है उसका ट्रांसपोर्ट का क्या हिसाब किताब है, तो हमने कहा पेड बताओ <clears throat> किसका चाहिए, किसी भी एक बच्चे का ले सकते हो। उसके लिए हमें ये जानना होगा कि वो बच्चा किस गांव का है। हम्म? तो आपको स्टॉपेज नेम लेने के लिए यहाँ से आगे रूट सेलेक्ट करना है। मान लीजिए हम समसपुर दीना का शिफ्ट टू ले रहे हैं, या हम ले रहे हैं राहुल की शिफ्ट वन अयोध्या पुरवा की, ठीक है, ले लिया। अब स्टॉपेज का नाम हमने ले लिया मधुकी। किसी भी एक बच्चे का हम देखना चाह रहे हैं कि मधुकी का मान लीजिए कोई बच्चा है तो उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे कि मधुकी का है ये। अब मधुकी ले, व्हीकल कौन सा सेलेक्ट करोगे? अब जब राहुल जाते हैं तो व्हीकल ही राहुल लेगा, हमें व्हीकल से कोई लेना देना नहीं, हम मधुकी के बच्चों का जो पैसा जमा हुआ हम देखना चाहते हैं।
अब हम चाहेंगे तो बच्चे भी सेलेक्ट कर लेंगे, लेकिन हमने ऐसे डाल दिया। देखिए अब मधुकी के जो भी बच्चे हैं, इनका जो भी पैसा जमा हुआ ये दिखा रहा है कि अगस्त की फ़ीस जमा हुई, किस महीने की फ़ीस जमा हुई, कब जमा हुई, ये रूट है, ये राहुल के बच्चे इनका जमा हुआ। अब हम कह रहे हैं नहीं नहीं हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये चाहिए बकाया क्या है। बकाया तो फिर अनपेड देखो भाई, अभी आपने पेड देखा था, पेड की जगह पे आप यहाँ अनपेड सेलेक्ट कर लो। जिस रूट जिस बच्चे का देखना चाहोगे अनपेड से उसका बकाया दिख जाएगा। तो ये एक तरीका होता है कि आपका कितना जमा हुआ, कितना बकाया देख सकते हो। और इसमें एक ख़ास बात है कि आप जब अनपेड देख रहे हो तो देख लीजिए, हमने फिर से मधुकी ले लिया स्टॉप पे, राहुल की शिफ्ट वन ले लिया, स्टॉपेज नेम मधुकी ले करके, मतलब कोई भी आप ले सकते हो कि किसकी किसका बकाया देखना चाहते हो, उस हिसाब से आप देख सकते हो। तो ये आपके ऊपर है कि आप कहाँ का स्टॉपेज ले रहे हो, किसका देखना चाह रहे हो, वो करके आप देख सकते हो। जैसे हमने मधुकी का सर्च किया अनपेड, तो ये देखिए अनपेड दिखा दिया किसका कितना बकाया है। इस तरीके से आप चीज़ें देख सकते हो किस किस बच्चे का अभी किस किस महीने का हमने मार्च तक के ले लिया। अगर हम लेते कि भाई दिसंबर तक का, तो दिसंबर तक का अनपेड दिखाता कि किसका क्या बकाया है, कितने रुपए बकाया है, सब दिखा देगा। तो ये एक तरीका होता है जो देखने का होता है। इसके बाद आप आ जाइए ट्रांसपोर्ट पे। ट्रांसपोर्ट में व्हीकल अलाटमेंट, किस गाड़ी को कितने बच्चे अलाट है आप देख सकते हो। अब हम जानना चाह रहे हैं बाईस तेईस में किसका देखना चाह रहे हैं, किस क्लास में कितने बच्चे। अगर आप क्लास सेलेक्ट करोगे तो उस क्लास के पूरे बच्चे आ जाएंगे। कि जैसे आप कक्षा एक सेलेक्ट किया, सर्च कर दिया, कक्षा एक से जितने बच्चे गाड़ी से आते होंगे उनकी लिस्ट जनरेट हो गई। अब देखिए इसमें फ़ोटो सहित पूरी लिस्ट जनरेट हो गई, इनकी कितनी फ़ीस लगती, कहाँ का बच्चा है, किस गाड़ी से आता है, सारी डिटेल आ गई। हम कहें नहीं हमें ये नहीं जानना भाई, हमें ये जानना है कि हमें व्हीकल, व्हीकल अलाटमेंट रिपोर्ट चाहिए और किसी ड्राइवर की चाहिए, ठीक है। अब हम जानना चाह रहे हैं हमें ड्राइवर चाहिए, तो सिलेक्ट करो भाई व्हीकल टाइप क्या है, इको है, ड्राइवर कौन है, नहीं वैन लेते हैं, राहुल का वैन ले लिया। ड्राइवर का क्या नाम है, दीपांशु, राहुल, बबलू, हमने राहुल ले लिया। <coughs> रूट कौन सा है, जो राहुल का पहला रूट है अयोध्यापुरा वाला। अब इनकी पहली शिफ्ट के बच्चे हमें दिख जाएंगे। पहले शिफ्ट में इनके बच्चे सत्रह हैं, सबकी फ़ोटो सहित डिटेल आ गई। अब आपको पता है कि ये बच्चे शिफ्ट वन से इस इस गांव से आते हैं। तो ये आप मतलब एक मिनट के अंदर सारी चीज़ खुद देख सकते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है। इसके बाद एग्जामिनेशन में जाइए, किसी बच्चे का रिपोर्ट कार्ड आप देखना चाहते हो, चलो अब गार्जियन के पास बैठे, उसने कहा हम पीटीएम में नहीं गए थे, नहीं गए थे मत जाइए, हम बता रहे हैं ना। अब कक्षा एक के सारे बच्चों के रिपोर्ट कार्ड जनरेट हो गए। अगर आप देखना चाहते हो तो पूरे बच्चों के रिपोर्ट कार्ड यहाँ से आप जनरेट कर सकते हो। जैसे हम यहाँ गए एग्जामिनेशन में, प्रिंट रिपोर्ट क्लास वाइज किया, सेशन बाईस देश लिया, कक्षा एक लिया, सेक्शन ए ले लिया और सर्च मार दिया।
अभी लोड ज़्यादा ले रहा नहीं ले रहा, लेकिन ये ले लेता है। और इस तरीके से आप सर्च कर सकते हो रिपोर्ट कार्ड, ठीक है। आपने लिया एग्जामिनेशन में गए और यहाँ से आप स्टूडेंट मार्क रिपोर्ट भी देखना चाहते हैं, एक तरीका ये भी होता है। यहाँ जाइए, कक्षा एक लीजिए, कौन सा एग्ज़ाम लेना चाह रहे हो, सेक्शन है। अब एग्ज़ाम लोगे, हम कह रहे हैं हमें टर्म वन चाहिए छमाही तक का, और जैसे ही छमाही तक का हमने किया, देखिए पूरा गजट आ गया। अब हम किसी भी बच्चे का पूरा रिजल्ट देख सकते हैं, उसको किस किस एग्ज़ाम में कितने नंबर मिले हैं, और ये सारे नंबर उस गार्जियन के पास आप दिखा सकते हो। उसका कितने परसेंट है ये भी दिखा रहा है, कितने परसेंट नंबर पाया बच्चा, उसके परसेंट, जैसे पोजीशन इन क्लास भी दिखा रहा है, अट्ठानवे पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट है, फर्स्ट पोजीशन इन क्लास है। और ये बच्चा कौन है, ये विहान यादव है। तो इस तरीके से आप बच्चे की रिपोर्ट को देख सकते हैं, रिपोर्ट कार्ड पूरा गजट इसे डाउनलोड कर सकते हैं, व्यू कर सकते हैं। जैसे ये एक्सेल में डाउनलोड हो गया, आप दिखाना आसान रहेगा गार्जियन को, आप एक्सेल में उसकी रिपोर्ट कार्ड पूरा दिखा सकते हैं। उसका पर्सनल रिपोर्ट कार्ड भी आप जनरेट कर सकते हैं, इससे पूरे क्लास की समरी भी है, तो आप एनालिसिस दे सकते हैं गार्जियन को कि बच्चा कहाँ पे चल रहा है इस समय। ये सब एक अच्छी चीज़ होती है। इसके बाद आप एग्जामिनेशन सेल से बाहर आइए, प्रोडक्ट पे जाइए, हमारे पास क्या-क्या प्रोडक्ट है वो आप इस पे सर्च करोगे आपको दिख जाएगा। प्रोडक्ट स्टॉक है, प्रोडक्ट बैलेंस है, रिमेनिंग सेल रिपोर्ट है। जैसे बैलेंस रिपोर्ट हम देखेंगे, हम बाईस तेईस का देखना चाहते हैं तो हमें दिख जाएगा कि बाईस तेईस में किसका कितने रुपए बकाया है। जैसे इन्होंने सत्रह चौदह सौ सत्तर का लिया, बारह सौ अड़सठ दिया, एक सौ चौरासी रुपये आर्ट एंड क्राफ्ट सहित इनका बकाया है, आ, आर्या त्रिपाठी। तो इस तरीके से जिन भी बच्चों का जो भी बकाया है आप यहाँ से देख सकते हैं। इस तरीके से अगर देखें जो सामान हमने बेचा है उसमें भी तिरपन हज़ार रुपये नौ सौ पाँच रुपये बकाया है। ये तो बहुत ज़्यादा बकाया है। ये डेट वाइज भी है, कौन सी किट लिया है, क्या लिया है, तो इस तरीके से आप रिपोर्ट देख सकते हैं। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब प्रोडक्ट रिमेनिंग सेल रिपोर्ट होगी कि किसका कितने रुपए अभी पैसा हमें देना बाकी है, उसका लेना है, तो आप ऐसे भी देख सकते हो। रिमेनिंग सेल रिपोर्ट में दिख जाएगा कि इन इन बच्चों का आपने ये ये पैसा ले लिया, इसका इतने सौ रुपये बकाया था, टोटल पे सौ रुपये दिया, मतलब बकाया की जो वसूली है वो यहाँ दिख रही है। चौदह सौ ग्यारह रुपये आपने वसूला, बाकी जो आपके तिरपन हज़ार बकाया ऐसे ही चल रहा है। तो इससे आप ये सारी चीज़ें देख पाओगे एक बार में। इसके बाद प्रोडक्ट के बाद आप आइए बुक में, बुक का आप स्टॉक देख सकते हो, बुक का बैलेंस रिपोर्ट दे सकते हो, कितनी किताबें आपके पास है वो दिखाएगा। अगर हम बाईस तेईस का देखें कि कितने रुपए बकाया है, अगर आप इसे नीचे जाके देखोगे तो लगभग सत्रह हज़ार चार सौ तैंतीस रुपये अभी भी बकाया है आपका बुक में। तो ये सत्रह हज़ार किसका बकाया है सब दिख रहा है, उसका रिकॉर्ड है, डेट है, मोबाइल नंबर है। इसको हम लोग चाहें तो वसूली कर सकते हैं और करना भी चाहिए क्योंकि ये पैसा बकाया है। इसके बाद सर्टिफिकेट जनरेशन आपको परमिशन है, आप किसी भी बात की एक सर्टिफिकेट जनरेट कर सकते हैं। जैसे प्रिंट स्टूडेंट पे जाओगे, अगर आप कोई सर्टिफिकेट जनरेट करना चाहते हैं, प्रिंट सर्टिफिकेट किस चीज़ का सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट ऑफ एक्सलेंसी किसका है, स्टूडेंट का है, सर्च मार दीजिए। जैसे एक्सलेंसी का सर्टिफिकेट बना होता तो यहाँ दिख जाता, नहीं बना है तो नहीं दिखेगा, ठीक है ना। तो ये डिपेंड करता है कि आपने कितने सर्टिफिकेट बनाए, जो भी सर्टिफिकेट बनाए वो यहाँ दिख जाएंगे। अगर आपने जनरेट किए हैं तो वो यहाँ पे दिख जाएंगे और उसका आप गार्जियन को यहाँ से डायरेक्ट दे सकते हो। तो ये आपको फीचर्स हैं। फिर आप एडमिन टूल पे जाते हो, जैसे एडमिन टूल पे जाते हो, चेंज पासवर्ड है, आप अपना पासवर्ड खुद चेंज कर सकते हो। तो आपका करंट पासवर्ड ये है, न्यू पासवर्ड ये है। तो ये ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि आपका पासवर्ड लीक ना हो, तो आप इसे चेंज कर सकते हो। इस तरीके से आप एक कंप्लीट training पा रहे हो और इस training को आप दो बार तीन बार देख करके सारे फीचर्स खुद यूज़ करिए।